पैसा मानव इतिहास की सब से खराब्ध होज है लेकिन मनुष्य के चरित्र को परखने के लिए सब से विश्वश्णियन समगरी है राधे राधे शर्मा जी की कहानी चैनल पर आप सब का हार्दिक हार्दिक स्वागत अभीनंद मेटा आज के जमाने में चाहे आप कितनी भी किसकी भलाई कर लो लेकिन अंत में मिलती बुराई ही है मैं आपको एक कहानी के माध्यम से बताती हूँ एक बार एक व्यक्ति जा रहा था उसने जाडियों में चिपे हुए एक सांप को देखा सांप ने प्रार्चना की कि तुम मुझे जाडियों से बाहर निकाल दो आदमी को दया आ गई और उसने सांप को जाडियों से बाहर निकाल दिया अब सांप का तो सोभाव जैसा है आप जानते ही है जैसे उसे बाहर निकाला वो उस आदमी को कहने लगा कि मैं तो तुम्हें डसूंगा अब उस आदमी ने कहा सांप से कि मैंने तो तुम्हें बाहर निकाला है तुमारे साथ भला वेवार किया और तुम मुझे ही डसूगे ये तो गलत बात है साप ने कहा कि हमेशा से ही भलाई के बगले बुराई ही मिलती है इसलिए मैं तुमें डसूंगा आदमी ने कहा कि तुम रुप जाओ हम किसी और से फैंसला करवाती हैं कि मैंने तुमारा भला किया और तुम मेरा बुरा कर रहे हो करना चाहिए या नहीं साप मान गया उसने का चलो ठीक है वो आगे गए उन्हें एक गाई मिली तब आदमी ने गाई से कहा कि देखो मैंने साप को बाहर निकाला और ये साप मुझे डसना चाहता है अब आप बताओ कि इसे क्या करना चाहिए तो गाई ने भी यही कहा कि हमेशा से ही भलाई के बदल बुराई मिलती है जब तक मैं दूद देती थी मेरा मालिक मेरा ध्यान रखता था समय पर मुझे चारा डालता था लेकिन अब मैं बुड़ी हो गई हूं इसलिए उसने मुझे बाहर निकाल दिया है घर में ही नहीं आने देता वह विचारा हरान हो गया आदमी अब सांपने कि ठीक है अब तुमने उत्तर सुन लिया अब मैं तुम्हें डस हूंगा तब आदमी ने कहा नहीं किसी और से पूछते हैं वो थोड़ी दूर आगे गए तो उन्हें जो है एक गधा मिला और गधे को सारी बात बता दी और कहा कि आप हमारा निरने कर दीजिए गधे ने कह कि सांप बिल्कुल सही कह रहा है कि भलाई के बगले हमेशां बुराई मिलती है जब तक मैं जवान था वजन ढूता था अपने मालिक का काम करता था तब तक वो खुश था लेकिन अब उसने भी मुझे घर से बाहर कर दिया है अब उसको तसल्ली हो गई सांप को क्योंकि द वो आगे चले उन्हें एक बंदर मिला बंदर को भी आदमी ने अपनी सारी बात बता दी बंदर ने कहा कि मैं निरने तो कर दूंगा लेकिन पहले मुझे वहां लेके चलो कि जहां ज़ाडी में से तुमने सांप को निकाला था और इसको उस ज़ाडी में डालो फिर बाहर निकालना तब बताऊंगा अगो तीनों जो है वहीं पहुंच गए जहां उस आदमी ने सांप को ज़ाडी से निकाला था उस आदमी ने सांप को वापस ज़ाडी में फेक दिया और जैसे ही निकालने लगा बंदर ने आदमी को रोक दिया तो रुको इसे बाहर निकालना न बेल लाइकन के बटन को दोवाए ताकि ऐसे ही मोटिवेशनल स्टोरी कर नोटिफिकेशन सबसे पेले आपको मिले धनियवाद